हलो गाइस, आज हम बात करेंगे अगर आप एक ट्विन फ्लेम जर्णी का हिस्सा हैं और ऐसे में आपको लगातार भारत द्वाच पक्षी बहुत जादा दिखाई दे रहा है तो इसकी पांच मीनिंग्स क्या होती हैं? सबसे पहली बात ये जो भारत द्वाच पक्षी होता है ये आपको चाइना, इंडिया, इंडोनेशिया और आसपास के पड़ोसी देशों में बहुत जादा देखने को मिलता है ये कवे के परिवार से होता है और बिलकुल कोयल या कवे की तरहा दिखता है लेकिन एक डिफ्र प्रॉच लाल या हलकी सी ब्राउन कलर की होती है और दिखने में ये बहुत जादा बड़ा होता है लेकिन कवे और कोयल जो उपर उड़ते हैं ये जमीन पे चलता है ये जादा उचाई पे नहीं उड़ पाता है एक लिमिटेट उचाई पे ही उड़ पाता है जैसे आपके दर्वाजे या खिड़की तक ही इसकी उड़ान सीमित होती है अब अगर ट्विन फ्लेम जर्णी में ये आपको शाम के समय दिखाई दे रहा है आप नो कॉंटेक्ट में हैं आप सेपरेशन में चल रहे हैं तो ऐसे में पाशी का दिखाई देना एक शुप संकेत होता है ल कुछ हफते के बाद फिर सेपरेशन में बदल जाएगा पॉइंट नमबर टू अगर ये आपको दिन में दिखाई देता है या दुपहर में दिखाई देता है या सुबे के समय दिखाई देता है तो ये बताता है कि आपका पहुत जल्दी यूनियन होने तो वाला है लेकि बड़ा साइन होता है, पॉइंट नमबर 3, अगर ये आपको जुंड में दिखाई दे रहे हैं, चार, पाँच, छे या इससे जादा दिखाई दे रहे हैं, तो ये बताता है कि अभी कलेक्टिब में यूनियन की एनरजी चल रही है, तो जो लोग हाई बाइब्रेशन में हैं बहुत पॉजिटिव हैं, अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कर रहे हैं, संभावना है कि वो टुइन फ्लेम यूनियन में आ जाएं, पॉइंट नमबर 4, अगर आपको ये कपल में दिखाई दे रहे हैं, कि दो हैं, बहुत जादा प्यार से बैठे हुए हैं, एक दूसर से आपको कॉंटेक्ट मिलने वाला है, सेपरेशन रियूनियन में बदलने वाला है, और ये यूनियन हार्मोनियस होगा, बहुत जादा प्यार और खुबसूरती से भरा होगा, पॉइंट नमबर 5 और लास्ट पॉइंट ये कहता है, कि अगर आपको ये तीन दिखाई दे रहे हैं, तो ये थर्ड पार्टी के आने और थर्ड पार्टी के रिलीज होने का सबसे बड़ा साइन होता है, जो आपको टुइन प्लेम जर्णी में देखने को मिलता है, All the best, God bless you.